शुब दोपेहर पेरे बच्चों, नागेश करजगी ओर्किड स्कूल तिथा परिवार के तरफ से मैं सुसलादी आपका इस ओनलाइन प्रणाली तासिका में सहर्ष स्वागत करती हूँ आज मैं विश्य हिंदी कक्षा छटी के लिए पाठ क्रमांक एक लेकर आपके सामने प्रस्तुत हुई हूँ आशा करती हूँ आप सब लोग अपने पाठ पुस्तव और अपनी अभ्यास पुस्ति का दोनों लेकर बैठे हूँगे पाठ की और बढ़ने से पहले मैं आपसे कुछ सवाल पूछती हूँ जरा सोचिये और उसके जवाब दीजिये प्रात सुबर जब हमारी नींद खुलती है तो हम कौन-कौन सी आवाजे सुनते हैं जी हाँ बिल्कुल सही पहचाना प्रात सुबर जब हमारी नींद खुलती है तो हम किसी की बोलने की आवाज सुनते हैं दरवाजा खुलने की आवास सुनते हैं, गाड़ियों की आवाजे सुनते हैं, जी हाँ और पंचियों की चिडिया की चहकनी की आवास सुनते हैं जब शाम का संध्या का समय होता है तो हमारे कानों पर कौन सी सुमधूर आवास पढ़ती है? बहुत अच्छा चिडिया की चहकने की यानि कि चिडिया आप सब जानते हो जी हाँ अच्छा तो चिडिया को आप सब लोग जानते हो तो आपकी यहाँ जो जानी पानी चिडिया जो है उस जानी मानी चिडिया पर आधारिप हमारा जो पाठ क्रमांक एक है वह चिडिया जो यहां आज हम देखेंगे वह चिडिया जो यहां एक कविता है और इस कविता के रचेता श्री केदारनाध अगरवाल जी चे है वह चिडिया जो इस कविता के रचेता श्री केदारनाध अगरवाल जी है यहाँ जो कवीता है इस कवीता में श्री केदारनाथ अगरवाल जी ने स्वभाव में एक प्यारी सी चिडिया को रचा है देखिए इस कवीता में जो कवी ने कलपना की है वह कलपना चो की है उन्होंने उसके लिए उन्होंने एक चिडिया को लिया है और यहाँ चिडिया स्वभाव में कैसी है? जी हाँ, बिल्कुल प्यारी है यहाँ जो चिडिया है, जिस प्रकार से वहाँ स्वभाव में बहुत प्यारी है उसी प्रकार उसका जो वरणन है, वहाँ वरणन बताते समय उन्होंने कहा है कि यहाँ जो चिडिया है वहाँ आकार में बहुत छोटी है चिडिया आकार में कैसी है? बहुत छोटी है और उस चिडिया के जो पंख है वहाँ पंख नीले रंग के हैं और अत्यांत सुन्दर है जैसे कि चिडिया का आकार हो गया उसके पंखों का रंग हो गया उसी प्रकार कवी ने इस कविता में आगे यहां बताया है कि यहां जो चिडिया है उस चिडिया को अधपके जुंडी के दाने खाना बहुत पसंद है जैसे कि आजकल हम जो बच्चे हैं तो आप बच्चों को देखा जाए तो आपको दोसा, इडली, पिज़ा, बर्गर, चाइनीज ऐसे विविध्य खाद्य पधर्तों को खाने में रूची है परन्तु यहां जो चोड़ी सी चिडिया है इस चिडिया को जुंडी के जो दाने ह होते हैं न वह दाने खाना काफी पसंद हैं यहां जो चिडिया है वह चिडिया मुक्तस्वर से उन मुक्तकंठ से यानि की मुक्तस्वर से वह क्या करती है सुनसान जो पूरा घना जंगल है उस घने जंगल में सूमधुर गीत गाती हैं देखिए यह जो चिडिया है वहाँ चिडिया जंगल में उत्साह पुर्वक गीद गाती हुई इधर उधर उड़ती रहती है अब देखिए जैसे कि हम लोग अपने घरों में रहते हैं परंथु इन पंचियों का हम जैसे घर होता है नहीं यह पंचि किसी पेड़ पर गोसला बनाके रहते हैं यह जहां पर खुली जगह मिलती हैं पेड़ पौधो में वह क्या करते है अपने गोसले बनाते है परेंतु आज की हमारी यहां जो कवीता है इस कवीता में जो चिडिया हमने ली है या कवी ने जिस चिडिया को रचा है वहां चिडिया कहां रहती है घने जंगल में रहती है और उस घने जंगल में रहने के बाव जूद भी यहाँ जो छोटी सी चड़िया है वहाँ कैसे रहती है वहाँ दानन से रहती है खुशी से रहती है और उत्साह पुर्वक वहाँ क्या करती है गीद गाते हुए इधर उधर उड़ती रहती है वहाँ एकांत में भी उमंग से रहती है जैसे कि देखिए हम काफी काम करते हैं ठक जाते हैं बहुत आवाजे शोर सुनते हैं तो हमें ऐसा लगता है कि हमें एकांत में रहना चाहिए एकांत यानि कि हमें सिफ अकेले रहना है तो जब हम अकेले में रहते हैं तो हम अच्छा मैसूस करते हैं ठीक उसी प्रकार यहां जो चिडिया है उस चिडिया को बी एकांत में रहना पसंद है और एकांत में रहने के बावजूद भी यहाँ चड़िया जो है वहां उमंग से यानि कि खुशी से आनंद से रहती हैं, दिखिए, यहां जो चड़िया है, वहां उफनती नदी से जलकी बूद्धों को अपनी चोंच में भर कर लाती हैं, अब प्यास बुचाते हैं परन्तों यह जो पंची होते हैं उनके पास कोई पानी का मटका भरा हुआ नहीं रहता तो यह लोग क्या करते हैं बहते नदियां जो है या तालाब जो है जो जरने हैं उन जरनों का जल जो है वो प्राशन करते हैं यह ग्रहन करते हैं और अपनी प्यास पूचाते हैं उसी प्रकार कविता में आय हुई जो चोटी से नारी से जो चड़िया है उसका जो बहता जल के जो बूंदे हैं। उन बुंदों को वह क्या करती है अपनी चोंच में लेकर उसे ग्रहन करती है और अपनी प्यास बुछाती है यहाँ जो चिडिया है वह चिडिया गर्व करने वाली और बहुत ही साहसी चिडिया है चिडिया कैसी है गर्व करने वाली और साहसी है जैसे कि देखिये बच्चों आप कोई अच्छा काम करते हो तो आपको अपने आप पर काफी गर्व महसुस होता है जैसे कि आपने परिक्षा में 90 अंक प्राप्त कियें आपको काफी गर्व महसुस होता है कि मुझे कितने अंक मिले है 90 अंक मिले है ठीक उसी प्रकार आपको जैसे गर्व महसुस होता है उ उसे भी क्या है अपने आप पर काफी गर्व है और यह चड़िया जो है वह काफी साहसी है उसे स्वतंत्रता पुर्वक जीवन जीना पसंद है देखिए स्वतंत्रता पुर्वक जीवन जीना हर एक व्यक्ति को पसंद है कोई किसी की बंदीशों में रहकर अपना जीवन जीन यहां अच्छा नहीं लगता हम स्वतंत्र विचार से स्वतंत्र मत से हमारा जीवन व्यतित करना चाहते हैं जैसे इंसानों की सोच हैं वैसे ही कवी ने यहां उस चिडिया की भी सोच यह उसके विचार हमारे सामने प्रयुक्त किये हैं और यहां जो चिडिया हैं वह भी क्या करना चाहती है स्वतंत्रत्ता पूर्वक अपना जीवन जीना चाहती है किसी की बंदीशों में रहना उसे पसंद नहीं उसे खुले आसमान में उढ़ना पसंद है ना बलकि पिंज्रे में रहना पसंद है इस कविता में वह चिडिया जो इस कविता में चिडिया के माध्यम से कवी श्री केदारनाथ अगरवाल जी ने जो मनुष के अंदर होने वाले महत्वोपूर्ण गुण है उन गुणों का उन्होंने क्या किया है वर्णन किया है जो हम क्या करने वाले है आगे देखने वाले है बच्चों देखियें, मैं कविता की कुछ काव्या पंक्तियां, कुछ काव्या अशाप को पढ़कर सुनाती हूँ ध्यान से सुनियें बहा चिडिया जो चौन्च मारकर दूथ भरे जुंडी के दाने रूची से रससे खा लेती है वह चोटी संतोशी चिडिया नीले पंक्खों वाली मैं हूँ, मुझे अन्न से बहुत प्यार है देखियें, यह जो काव्या अशाप काव्या पंक्तियां हैं, वह मैं पुना और एक बार दोहराती हूँ, ध्यान से सुनियें बहा चिडिया जो, चौँच मार कर दोध भरें जुन्डी के दाने, रूची से रससे खा लेती हैं वहाँ छोटी संतोशी चिडिया, नीले पंक्तियों वाली मैं हूँ, मुझे अन्न से बहुत प्यार हैं इन काव्यांचों में जुन्डी यहां शब्द आया हैं आशा करती हूँ, आप सब लोगों ने अपनी पठ्य पुस्तक खोली हैं, तो वहाँ पर जुन्डी इस शब्द को आप पैंसिल से अधोरेखांकित कीजिएं और उसका अर्थ आगे लिखके लीजिएं जुन्डी यानि की जो, गेहूं और बाजरे की बालियां जुन्डी यानि की जो, गेहूं और बाजरे की बालियां प्रस्तुत जो काव्यांश है, उस प्रस्तुत काव्यांश में कवि श्री केदारनाथ अगरवाल जी ने इन पंक्तियों में एक छोटी सी चिडिया के माथ्यम से मानेवी ये गुणों का बढ़न किया है या मानेवी ये गुणों को प्रकट किया है जैसे कि मनुष्य है मनुष्य के अंदर उसके जो मानेवी ये गुण है वह काफी सारे है जैसे कि मनुष्य संतोशी होता है कभी असंतोशी होता है खुश होता है, कभी दुखी होता है, कभी-कभी वहाँ अपने आप में ही मस्त रहता है कभी-कभी उसी इस दुनिया से कोई लेंदे नहीं होता मनुशके ऐसे अनेईक मानविय गुण है तो कभी केदारनाथ अगरवालची ने इन काव्यांग्ष पंक्तियों द्वारा यह जो छोटी सी चिडिया है, उसके माध्यम से मानविय गुणों को प्रकट किया है अब देखिए, कभी ने मानविय गुणों को प्रकट करते सामय जो यहाँ छोटी सी चिडिया है उसकी कुछ विशिष्टाएं बताई हैं दिखी हमारे अंदर भी यानि कि इंसानों के अंदर भी कुछ विशिष्टाएं होती हैं जैसे कि आप बच्चे हो आप काफी होश्यार होते हो तो होश्यार ही यहाँ क्या होगे आपकी विशिष्ट हो गई तो वो उनकी विश्यश्षता हो गई हर एक विक्टी के अंदर उसके कई सारे हिस्टे विश्यस्टा होती है तो उसी प्रकार यहां जो चिडिया है उस चिडिया के अंदर भी जो विशिष्टा है उस विशिष्टा को कवी ने यहां बताया है अब यहां जो चिडिया है उसकी विशिष्टा क्या है देखिया कवी श्री केदार्णाद अगरवाल जी ने चडिया की जो विशिष्टा बताई है उसमें उन्होंने बताया है कि यहाँ जो चडिया है वहाँ चडिया की जो रूची है और उसके स्वभाव के बारे में उन्होंने बताया है रूची यानि कि उसकी पसंद उसे क्या पसंद है यह जो चिडिया है वह चिडिया उस चिडिया को क्या पसंद है क्या नहीं पसंद है वह किस प्रकार से अपनी पसंद दोहराती है यह अमारे सामने रखती है उसका स्वभाव किस प्रकार से है यह सारी बाते उन्होंने क्या किया है इसका ब्याश के द्वारा हमारे सामने रखने का प्रयास किया है प्रस्तु चुपंतिया है इन प्रस्तु पंतियों में चिडिया जो है वहां क्या कर रही है स्वयम अपना परिचे दे रही है चिडिया क्या कर रही है स्वयम अपना परिचे दे रही है देखें अगर हम किसी से पहली बार मिलते हैं किसी से हम पहली बार मिलते हैं तो उन्हें हम जानते नहीं या पहचानते नहीं ना उन्हें हमारे बारे में हमारा परिच्छे पता होता है ना उनके बारे में कोई जानकारी हमें प्राप्त होती है तब हम एक दूसरे को जानने के लिए हम क्या करते हैं, हमारा परिच्छे देते हैं, हम हमारे बारे में उन्हें बताते हैं, जैसी कि हमारा नाम क्या है, हम कहां रहते हैं, हम क्या करते हैं, हमारी पसंद ना पसंद क्या है, हम आगे क्या करने वाले, ऐसे बहुत सारी बाते हम क क्या करते हैं हमारा परिच्छ देते समय सामने वाले को बताते हैं ताकि हम एक दूसरी को अच्छी तरीके से जान पहचान लें अब देखिए यह जो काव्यांश हैं इस काव्यांश में हम इस चिडिया के बारे में कुछ नहीं जानते हम सिफ इतना जानते हैं कि चिडिया को ह प्रकट करने के लिए रचा हैं। चिडिया आकार में कैसी हैं? अत्यांत छोटी हैं। और अत्यांत छोटी होने के बावजुद उसके पंखों का रंग कैसा हैं? नीला है। अब आगे देखिएं। यहां जो चिडिया हैं। वहाँ चिडिया आकार में छोटी होने के बाद उसके रंगों का पंख, उसके जो पंख हैं वहाँ कैसे हैं? नीले रंग के हैं। पता चला। यहां जो चिडिया हैं, उस चिडिया को अधपके जो जुन्डी के दाने हैं, वहाँ दाने खाना काफी पसंद हैं। मैंने पहले ही बताया कि जुन्डी का मतलब क्या है? जो, गेहु और बाजरे की जो बालिया होती हैं। अब यहां जो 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 गेहु और बाजरे की जो बालिया होती हैं, उनके जो अधपके दाने होते हैं, वहाँ दाने खाना यहां जो चिडिया हैं, वह काफी पसंद करती हैं। यहां जो अधपके दाने होते हैं, वहां बहुत रसीले होते हैं। अधपके दाने कैसे होते हैं? बिल्कुल सही, अधपके दाने बहुत रसीले होते हैं। तो यहाँ दाने रसीले होते हैं इसलिए यहाँ जो चिडिया है उन्हें क्या करती है रूची से खा लेती हैं चिडिया जो है उसे जो भी खाने को मिल चाता है उसे वह क्या करती है खा लेती हैं देखिए चिडिया को अधपके जुंडी के दाने खाना बहुत पसंद है परंतु हर समय पर यहां अधपके जुंडी के दाने मिलना खाने के लिए संभव नहीं है जब वह मिल जाते हैं तो उन्हीं चिडिया बहुत रूची से खा लेती हैं परंतु जिस समय उसे जुंडी के अधपके दाने नहीं मिलते उस समय उसे खाने के लिए जो भी मिल जाता है उसे वह क्या करती है रूची से आनन्द से खा लेती है उस चिडिया को अनाज के दाने विशेश रूप से प्रिया है देखिए जैसे हमें खाने में पिज़ा, बर्गर, चाइनीज यह सारी चीज़े पसंद होती है बच्चों को आम तोर पर उसी प्रकार यहां जो छोटी सी चिडिया है इस छोटी सी चिडिया को यहां जो अनाज के दाने हैं वह दाने विशेश रूप से प्रिया होते हैं देखिए इन पंक्तियों में कवी ने अत्यांत सरल शब्दों का प्रयोग किया है सरल शब्दों का प्रयोग करके उन्होंने यहां जो चिडिया की पसंद, नापसंद, उसका जो स्वभाव है वहां बताया है कवी ने आगे चलकर यहां कहा है चिडिया के माध्यम से हमें संतोशी बने रहने के लिए कहा है देखिए यह जो काव्यांश पंक्तिया है इन काव्यांश पंक्तियों द्वारा कवी हमें संतोशी बने रहने की सीख दे रहे है और इसलिए उन्होंने चिडिया का उधारण दिया है उन्होंने कहा है कि यह जो चिडिया है उसे वीशेश रूप से जुन्डी के जो अधपके दाने है वहाँ खाना अत्यंत प्रिय है या पसंद है परंतु परिस्थिती के अनुसार अगर उसे वहाँ दाने नहीं मिलते है तो खाने के लिए उसे जो भी मिल चाए वहाँ क्या करती है उसे अत्यंत रूची से और संतोष से ग्रहन कर लेती है वहाँ ऐसा नहीं सोचती कि मुझे अधपके जुन्डी के दाने नहीं मिले है तो मैं खाऊंगी नहीं उसे खाने के लिए जो भी मिल चाए उसे वह गरहन करती है और संतोशी से रहती है या संतोशी रह जाती है कवी ने हमें यही सीख दी है कि परिस्थिती कैसी भी हो हालात कैसे भी हो हर परिस्थिती में हर हालात में हमें खुश रहना चाहिए अनंदी रहना चाहिए जो नहीं है उसका अफसोस करते हुए आये हुए पलों को हमें गवाना नहीं चाहिए बिते हुए पलों को याद करके दुखी नहीं होना चाहिए आजके जो पल है या आने वाले जो पल है उन पलों को हम कैसे खुशी से बिताए और हम कैसे संतोस से रहे यहां हमें सोचना चाहिए चिडिया जैसे हर हालात में खुश रहती है खाने के लिए मिले ना मिले जब भी उसे खाने के लिए मिलता है उसे भगराण करती है खा लेती है और संतोश ही रह जाती है वह कभी जिद नहीं करती तो मनुष्य स्वभाव भी ऐसा ही होना चाहिए कि हमें हर हालात में, हर परिस्थिती में, हर सुख दुख में क्या होना चाहिए संतोष से रहना चाहिए या सुख से रहना चाहिए तो अभी हमने जो काव्याश पंक्तियां देखी है उस काव्याश पंक्तियों से हमें क्या सीख मिलती है बच्चो जी हाँ हमें इन काव्याश पंक्तियों से यह सीख मिलती है कि हमें संतोशी बने रहना चाहिए हमें हमेशा सुख से रहना चाहिए हमें कभी दुख नहीं करना चाहिए और कभी किसी को दुख नहीं देना चीखे? समझ में आया सब को? अच्छा। अब देखिए हम कविता की आगे की काव्याश पंक्तियों की और बढ़ते हैं। रस उंडेल कर गा लेती हैं। वहाँ छोटी मुह बोली चिडिया नीले पंक्खो वाली मैं हूँ। मुझे विजन से बहुत प्यार हैं। यहाँ जो काव्याश पंक्तिया हैं इनमें जो कठीनी शब्दार्त हैं बहुत इस प्रकार से हैं। उसमें इन शब्दों के नीचे अधोरे खांकित कीजिये और उसके आगे उनके शब्दों के अर्थ लिख लीजियें। पहला है कंठों कंठों यानी हमारा गलां। दूसरा है वन वन यानी जंगल आरण्यों तीसरा है वीजन वीजन यानी एकांत एकांत यानी अकेले रहना या अकेले होना। अब देखिए प्रस्तूप जो कावयनष पंक्तिया हैं इसमें कवी श्री केदावनात अगरवाल जी ने छोटी चिडिया के गायन की वीशिश्टा बताई हैं। पहली काव्यांश पंक्तियों में उन्होंने चिडिया के संतोशी होने की विशिष्टा बताई परन्तु अभी वह क्या कर रहे हैं इस काव्यांश में जो चिडिया है उसकी गायन की विशिष्टा बता रहे हैं कवी कहते हैं कि छोटी चिडिया मधूर स्वर में मुक्तक कंठ से गाती है यह जो छोटी सी चिडिया है वह क्या कर रही है मधूर स्वर में यानि कि मीठी आवाज में और मुक्तक कंठ से यानि कि खूले दिल से क्या कर रही है गीद गा रही है अब चिडिया जो है जब वहां मधुरस्वर से गीत गा रही है मुकतक कंठ से गीत गा रही है तो यहां चिडिया कहां गीत गा रही है बिल्कुल सही यहां चिडिया क्या कर रही है जंगल में गीत गा रही है चिडिया के यहां जो गीत है वहाँ गीद जंगल में रहने वाले लोगों को क्या होते हैं बहुत अच्छे लगते हैं दखिये एक छोटा सा बच्चा होता है जब वहाँ बोलने सीखता है तो वहाँ कुछ स्वर बोलता है या कुछ शब्द बोलता है तो मातापिताओं को अपने परिवार जनों को उसके स्वर सुनना काफी अच्छा लगता है वहां मनभावक लगते हैं ठेक उसी प्रकार यहाँ जो चिडिया है वहां चिडिया जब जंगल में रहने वालों के लिए वहाँ गीद गाती हैं तो वहां गीत उन्हें क्या होते हैं काफी अच्छे लगते हैं चिडिया के मधुर जो गीत हैं वहां मधुर गीत बुढ़ी बन बाबा को उसने समर्पित किया है जैसे कि हम कोई किताब देखते हैं या कोई लेख देखते हैं या कोई कविता देखते हैं तो उसके नीचे या उसके पहले पन्ने पर लिखा होता है कि यहां पिता जी को समर्पित है यहां मेरे प्रिया माता जी को समर्पित है समर्पित यानि कि उनके लिए केवल उनके लिए है तो यहाँ जो चिडिया है वहाँ जो यहाँ गीत गा रही है जगल में तो उसका यहाँ जो मधूर मीठा जो गीत है वहाँ गीत बुढ़े वन बाबा को उसने समर्पित किया है जो वहाँ वन है वहाँ काफी पुराना है और काफी घना है इसलिए कवी ने घने पुराने वन को बुढे वन बाबा कहा है कवी कहता है कि चिडिया छोटी है और उसके पंख नीले रंके है देखिए कवी पुराना यहाँ बात दोहराता है कि कवी तामे आई हुई जो चिडिया है वहाँ चिडिया कैसी है अत्यांतर छोटी है और उसके पंख नीले रंके है देखिए और एक बार मैं पुन्ह दोर आती हूं या बताती हूं कि चिडिया जो मधुर गीत गाती है वहां मधुर गीत उसने किसके लिए गाये है या किसको समर्पित किये है बुढ़े वान बाबा को समर्पित किये हैं और यहाँ जो बुढ़ा वन बाबा है वह कौन है तो कवी कलपना के अनुसार चिडिया जिस वन में रहती है वहाँ वन कैसा है बहुत ही पुराना है और घनावन है और उस पुराने घने वन को ही बुढ़े वन बाबा कहा गया है यानि कि मधुरस्वर में मुक्त कंठ से चिडिया का यहाँ जो गीद गाया गया है वहाँ बुढ़े पन बाबा के लिए गाया गया है या उनको समर्पित किया है यानि कि उस जो घना जंगल है उसके लिए उसने वहाँ अपना गीद समर्पित किया है कवी आगे चल कर यहां कहता है कि यहां जो छोटी चिडिया है जो नीले पंखों वाली चिडिया है वहां चिडिया क्या हो जाती है सबको हमें अच्छी लगती है हमारी जानी पहचानी चिडिया है देखिए आज आप लोग मुझे सुन रहे हो या देख रहे हो आप मेंसे कोई बालक या कोई बच्छा ऐसा नहीं होगा कि जो चिडिया को नहीं जानता होगा कोई है आप मेंसे ऐसा जो चिडिया को नहीं जानता है सब लोग जानते हो ना चिडिया को यानि कि हम रोज क्या करते हैं हमारी डायनंदीन जीवन में हम चिडिया को देखते हैं उसकी चहचे हाट को सुनते हैं और उसकी चहचे हाट सुनकर हमें काफी अच्छा लगता है हमारा मन प्रसंद हो जाता है तो यहाँ जो कविश्री केदारनात अगरवाल जी छो है वहाँ हमें यहाँ बताते हैं कि यहाँ जो चिडिया है वहाँ चिडिया हमें कैसी लगती है जानी पहचानी लगती है और जानी पहचानी लगने के बावजुद यहाँ जो चिडिया है वहाँ चिडिया हमें कैसी करती हैं चिडिया को एकांत बहुत प्रिया है चिडिया को क्या प्रिया है एकांत काफी प्रिया है देखिए जैसे कि मैंने पहले बताया कि हम सब को क्या प्रिया होता है अकेले रहना प्रिया होता है सब के साथ शोर में रहने से अच्छा हम क्या करते हैं अकेले में एकांत में रहना पसंद करते हैं और एकांत में रहकर अगर हम पढ़ाई करते हैं हमारा कोई कारिया करते हैं तो वह काफी अच्छ से हो जाता है और एकांत बहुत प्रिया होने के बावजूद भी वह हम क्या करती है उस घने जंगल में अपने मधुर गीत गाती हैं कभी आगे चलकर यह बताते हैं कि चिडिया के माध्यम से हमें प्रकृती से प्रेम करने का संदेश देते हैं हमें क्या संदेश देते हैं कि हमें प्रकृती से प्रेम करना चाहिए दिखी यह जो छोटी सी चिडिया है परन्तु वहां जो मधुर गीत गाती है वहां किसके लिए गाती है बुठे वन बाबा के लिए यानि कि जंगल में रिरने वाले सारे लोगों के लिए उस जंगल के लिए वहां अपना मधुरगित गाती है उसमें उसका कोई स्वार्थ नहीं होता है ठीक उसी प्रकार हमें भी क्या करना चाहिए प्रकुरती से प्रेम करना चाहिए क्या करना चाहिए जी हाँ बिल्कुल सही प्रकूरती से प्रेम करना चाहिए हमें पेड़ पौधे लगाने चाहिए अगर हमने पेड़ पौधे लगाये हैं तो उनकी रक्षा करनी चाहिए उन्हें समय पर पानी देना चाहिए अगर कोई पेड़ काट रहा है तो उसे रोकना चाहिए क्योंकि अगर हम प्रकृति का सवरक्षन करते हैं तो हम उसके जरीए हम हमारा खुद का सवरक्षन करते हैं जैसे कि हम सुनते हैं ना पेड लगाओ, जीवन बच्चाओ, तो देखिए अगर हम परियावरण सरक्षन करते हैं, तो हम परियाए से क्या करते हैं, हमारे पृत्वी का सरक्षन करते हैं, हम अगर प्रकृती से प्रेम करते हैं, पेड पौधे लगाते हैं, तो उससे हम प्रदुशन रोख सकते हैं, ज चाहिए आशा करती हूँ आप भी इसका व्यांश्रे प्रेरणा लेकर हर एक मिध्या बच्चा अपने घर में हर एक पौधा लगाएगा लगाओगे न अच्छा और सिर्फ पौधा लगाकर उसे छोड़ना नहीं है उसका क्या करना है उस पौधे की देखबाल करनी है उसकी रक्षा करनी है ठीक है यह जिम्मा आपका आशा करती हूँ आप सब लग अपने घर के आंगण में एक पौधा लगाओगे आज हमने वह चिडिया जो इस कविता के माध्यम से यह संदिश देखाया हमें यह सीख मिली कि हमें क्या करना चाहिए हर हाल में संतोशी रहना चाह ठीक है आशा करती हूँ आज मैंने जो भी बढ़ाया आपको समझ में आया है अगर आपको कोई दिक्कत है तो आप मुझे वाटसप ग्रूप पे आपकी जो भी दिक्कते हैं या जो आपको भाग समझ में नहीं आया है वहां आप मुझे पूच सकते हैं आगे की जो कविता हैं वह हम क्या करेंगे हमारे अगले तासिका में देखेंगे धन्यवाद एवां शुभदिन